आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सारी vaccines के बारे में बात करेंगे। बहुत बेहतरीन इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है और इसमें बताया सारी vaccine. देखिए, अब हम vaccine के अंतिम पड़ाव पे आ गए हैं, रेस का भी आखिरी चरण चरण है, तो अब हमको पता चलेगा कि vaccine कितनी इफेक्टिव है। अब सबके रिजल्ट आएंगे, दिसंबर तक सब क्लियर हो जाएगा। तो फिलहाल मॉडर्ना vaccine की तो बात करेंगे ही, और सारी vaccine सबकी क्या हालत है जो इस समय फेज थ्री में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करके आप इनको अवेल कर सकते हैं। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, यहाँ जरूर फॉलो करो। रात आठ से दस बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूं। तो देखो, आपको पता ही है कि सबसे पहले जिसने रिजल्ट रिलीज किए वो है फाइजर। फाइजर की vaccine 90% से ज्यादा इफेक्टिव थी। इसमें मैंने लेक्चर लिया है, पूरा का पूरा आपको बताया है फाइजर के बारे में। कल मैंने अदार पूनावाला की सेरम इंस्टीट्यूट के बारे में आपको बताया था कि पूनावाला साहब तो ये कह रहे हैं कि अगले महीने दस करोड़ vaccine हम बना लेंगे, हम रेडी रखेंगे और उसका इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन भी ले लेंगे ताकि भारत में भी vaccine लगाई जा सके। तो फाइजर जो है, फाइजर देखिए, pfizer vaccine फिलहाल तो अभी तक भारत में उसने ट्रायल भी नहीं किए हैं। फाइजर अमेरिका की है और इसका जो रिजल्ट है वो नब्बे परसेंट से ज्यादा effective. M R N A, messenger R N A technology पे ये बेस्ड है। एमआरएनए के बारे में मैंने आपको बताया था। साथ ही साथ जो मॉडर्ना है वो भी एमआरएनए पे बेस्ड है। तो ये सारी vaccines जो हैं ज्यादातर वो एमआरएनए टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है and they are highly effective. अब इससे पहले हम आगे बढ़े, बता दूं मेरा टेलीग्राम चैनल है, अभी ग्यारह हजार सब्सक्राइबर है, तो ये ओरिजिनल है, आप यही ज्वाइन करिए। तो बस थोड़ा सा इस चीज पे ध्यान रखिएगा। तो रिजल्ट बड़े बढ़िया आ रहे हैं, एनकरेजिंग रिजल्ट आ रहे हैं। देखिए, डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से एक सौ पचास से ज्यादा covid 19 vaccines they are presently in development. In fact एक सौ सत्तर से ज्यादा है, और जिसमें से चौवालीस कैंडिडेट्स जो हैं they are in their clinical trials, और ग्यारह जो हैं ये अपने फेज टू या फेज थ्री ट्रायल्स में हैं। तो रिजल्ट बढ़िया आएंगे ही आएंगे। देखिए, इतनी सारी, इतने सारे कैंडिडेट्स हैं, तो आप समझ लीजिए कि अगले साल तक हमको vaccine की बाढ़ आने वाली है। आप डिसाइड कर लीजिएगा कि आपको किससे vaccine लगानी है, लेकिन जो पहला इसमें रेस जीतेगा कमाल। तो अभी तो यही है कि रेस जीतेगा कौन। फिलहाल हम अमेरिका की बात करते हैं। देखिए, फाइजर के जो रिजल्ट हैं बढ़िया आए हैं, नब्बे परसेंट से ज्यादा आए हैं। और यहां पे ब्लूमबर्ग ने यह रिपोर्ट किया है कि डॉक्टर एंथोनी फॉची, सबके प्यारे एंथोनी फॉची ने बोला है कि बाकी vaccines के भी सिमिलर रिजल्ट आएंगे, यानी कि मॉडर्ना के भी नब्बे परसेंट से ज्यादा रिजल्ट, मतलब जो इफेक्टिवनेस है वो नब्बे परसेंट से ज्यादा होने वाली है। फेज थ्री, अमेरिका की जो मॉडर्ना है वो फेज थ्री ट्रायल्स में है और इनके भी ट्रायल हो ही रहे हैं, अब रिजल्ट आने वाले हैं। Initial result would be released soon.
फर्स्ट रिजल्ट जो है वो कम केसेस, तो इसमें तिरपन केसेस को एनालाइज किया जाएगा। फाइजर ने चौरानवे covid 19 इंफेक्शंस को एनालाइज किया था, चौवालीस हजार पार्टिसिपेंट्स पे ये ट्रायल कर रहे हैं। मॉडर्ना और फाइजर दोनों ने ही साथ में जुलाई में ही, दोनों ने ही जुलाई में फेज थ्री ट्रायल्स जो है वो स्टार्ट किए थे। मॉडर्ना ने यह भी बोला है, फाइजर ने भी यह बोला था कि अगर सब कुछ बढ़िया रहा तो हम इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन ले लेंगे, क्योंकि अमेरिका में केसेस आपको पता है कितने आ रहे हैं। फाइजर ने भी यही बोला है कि सब कुछ बढ़िया रहा तो हम पंद्रह साल से पचासी साल के लोगों को vaccine लगाना शुरू कर देंगे। और फर्म तो यह बोल रही है कि हम दो करोड़ बीस मिलियन डोजेस को दिसंबर तक मैन्युफैक्चर कर लेंगे। तो ये तो अमेरिका के vaccines की बात हुई। और मॉडर्ना थोड़ी महंगी भी मिलने वाली है, पांच से छह हजार के बीच में इसकी जो आ, मतलब जो टू शॉट्स है vaccine के वो होंगे, ऐसा है। उसके बाद एस्ट्राजेनेका की क्या हाल है, ये मैंने आपको बताया ही था। एस्ट्राजेनेका के भी इंकरेजिंग न्यूज इंडिया के लिए ये आ रही है कि सेरम इंस्टीट्यूट ने ये बोल दिया है कि हम ये जो ऑक्सफोर्ड की vaccine है दस करोड़ शॉट्स जो है वो दिसंबर तक रेडी कर लेंगे। ये लगने शायद शुरू भी हो जाए, इसका भी इमरजेंसी ऑथराइजेशन ले लें। तो ये एस्ट्राजेनेका कह रही है, मतलब आदार पूनावाला जो है वो कह रही है, ये भी ब्लूमबर्ग ने रिपोर्ट किया है। अब दोस्तों vaccine का जो नाम है A Z D one triple two, weakened version of common cold adenovirus, जो कि चिंपैंजीज में इंफेक्शंस करता है, उस पे ये बेस्ड है। आदार पूनावाला ने बहुत कुछ बोला है, इस पे मैंने कल एक लेक्चर लिया था, बताया था कि दस करोड़ शॉट्स, और आदार पूनावाला का पूरा इंटरव्यू छपा है। सेरम इंस्टीट्यूट के मालिक है भैया पुणे में, इनकी बहुत ही एम्बिशियस, वैसे भी ये मम्स मेजल्स की vaccine बनाते हैं, दुनिया भर में तीन सौ मिलियन डॉलर का इनकी कंपनी का टर्नओवर है और दुनिया भर में ये मैन्युफैक्चर करता है, ये भेजते हैं। तो अब ये covid 19 के vaccine बनाएंगे। तो आदार पूनावाला ने कुछ ऐसी बातें कही जो खुश कर दें और कुछ ऐसी बातें करी कि जो दुखी कर दें। जैसे उन्होंने बताया कि कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी हर जगह नहीं है, डीप फ्रीजर्स हर जगह नहीं है। फिर उन्होंने ये भी बोला था कि अगर पूरी दुनिया को वैक्सीनेट करने चलोगे तो दो हज़ार चौबीस चला जाएगा, दो हज़ार चौबीस लग जाएगा पूरा का पूरा। लेकिन अच्छी बात यह है कि vaccine आ रही है और हमको इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन देखने को मिलेगा। अब इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन देखिए, ऑलरेडी सेरम इंस्टीट्यूट ने चार करोड़ डोसेज जो है वो मैन्युफैक्चर कर ली है, मतलब started they started manufacturing in the past two months. आगे देखते हैं फाइजर की क्या बात है, फाइजर की देख लेते हैं।
फाइजर की vaccine में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताऊंगा, ये सेगमेंट इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। फाइजर ने अपने रिजल्ट जो है वो भले ही रिलीज कर दिए हैं। अब एक बहुत बड़ी दिक्कत ये होती है, vaccine आ गई, आपको दे दी, साइड इफेक्ट्स। यहां पे जो पेशेंट्स हैं दे हैव सीवियर हैंगओवर। एक वॉलंटियर ने बोला है कि जैसे ही हमको vaccine दी गई, सिर दर्द हुआ, फीवर हुआ और पूरी बॉडी में दर्द होना शुरू हो गया। पहली डोज, याद, याद रखिएगा, covid 19 की दो डोजेस लगेंगी। पहली डोज के बाद pfizer vaccine जब दी गई, सिर दर्द, फीवर, पूरी बॉडी में दर्द। सेकेंड शॉट जब दिया गया तो ये और ज्यादा खराब हो गया था, इट बिकेम मोर सीवियर। ये 44 साल के वॉलंटियर ने बोला है। लेकिन यहां पे एक चीज और करने वाली है, मैंने आपको बताया था जब vaccine के बारे में लेक्चर लिए थे, डबल ब्लाइंड ट्रायल्स, इस ये ब्लाइंड होते हैं, आपको पता नहीं। जैसे मान लीजिए कि 20 लोगों को vaccine दी जा रही है, तो मैंने क्या बताया, मैंने ये आपको बताया था कि 20 लोगों में से आधों को vaccine दी जाती है और आधे लोगों को प्लेसेबो दिया जाता है, झूठा इन्फेक्-, झूठा इंजेक्शन दिया जाता है, नकली दवाई, ताकि कंपेयर कर सके जिनको नकली दवाई दी गई है उनमें क्या हो रहा है और जिनको vaccine दी गई है उनका क्या रिजल्ट है। तो बहुत लोगों को तो यह पता ही नहीं था कि किनको vaccine दी गई किनको नहीं। तो ऐसा है। साथ ही साथ 44,000 पार्टिसिपेंट पर फाइजर जो है वो अपने ट्रायल्स कंडक्ट कर रहा है। 94 जो covid 19 पेशेंट्स थे उनके रिजल्ट सामने आए, अभी और सामने आएंगे। तो इफेक्टिवनेस अभी देखेंगे जब बड़े पैमाने पे नापा जाएगा तो ये कितनी इफेक्टिव होती है। अब रशियन vaccine स्पुतनिक 5 के बारे में बात करते हैं। रशिया की जो covid 19 vaccine है ये भी 92% इफेक्टिव। रशिया की जो vaccine है Gamaleya National Research Institute of Epidemiology और माइक्रोबायोलॉजी, यहां पे इस vaccine को बनाया गया था स्पुतनिक 5 जिसको बोला जा रहा है। स्पुतनिक 5 के रिजल्ट 92% से ज्यादा इफेक्टिव थे, लेकिन वो दोस्तों फेज 1 के रिजल्ट थे, फिर बाद में भी फेज 2, फेज 3। अब भारत में देखिए फाइजर की क्या प्रॉब्लम है, फाइजर की यह प्रॉब्लम है कि अगस्त में फाइजर की मीटिंग हुई भारत में, उसके बाद कुछ नहीं हुआ। भारत में अगर आपको vaccine लानी है तो आपको भारत में भी ट्रायल्स करने पड़ेंगे ना। जब तक आप उस देश में ट्रायल कर नहीं रहे हो तब तक आप कैसे उस देश में vaccine ले आओगे। तो भारत में यह रूल है कि आप पहले हमारे घर में आकर ट्रायल करो। तो यहां पे रशिया की स्पुतनिक 5 से भी यह बोला है कि आप ट्रायल करो, और अब स्पुतनिक 5 भारत में भी ट्रायल करेगी। 1500 पार्टिसिपेंट्स फेज 2 3 ट्रायल्स भारत में होंगे, 10 साइट्स को ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिया गया है।
ये स्पोक्स पर्सन ने बोला है कि there are two forms of Sputnik five vaccine. Sputnik V है ये, आई एम सॉरी मैं फाइव फाइव बोल रहा हूं, मुझे याद आ गया एक बार क्या हुआ था कि एक दूरदर्शन की एंकर थी, शी जिनपिंग बोलना था तो शी को उन्होंने इलेवन बोल दिया था, इलेवन जिनपिंग, तो उनका बड़ा मजाक उड़ा था। तो आई एम रियली सॉरी यार, ये स्पुतनिक वी है, माफी चाहूंगा, स्पुतनिक वी। कभी कभी मैं लेक्चर में इतना इन्वॉल्व हो जाता हूँ कि एकदम भूल ही जाता हूँ, बट एनीवे, तो इस, ये जो स्पुतनिक vaccine है तो देयर आर टू फॉर्म्स, एक जो माइनस अट्ठारह डिग्री सेल्सियस पे स्टोर होगी और एक जो दो से आठ डिग्री सेल्सियस पे स्टोर हो सकती है, यानी कि ये बहुत बढ़िया है, इसमें आपको डीप फ्रीजर की इतनी जरूरत नहीं है, नॉर्मल भी हो सकता है ये। तो फिलहाल स्पुतनिक फाइव के ये हाल है। अब आखिरी की बात करते हैं Johnson and Johnson. Johnson and Johnson ये covid 19 vaccine की रेस में अभी सबसे पीछे चल रहे हैं और सेफ्टी कंसर्न्स की वजह से अक्टूबर में इन्होंने अपने ट्रायल भी रोक दिए थे, लेकिन अमेरिका से लगातार ये बातचीत पे हैं। सिंगल शॉट, एक शॉट ही, ये अपनी single shot vaccine J N J seven eight four three six seven three five vaccine, single shot vaccine, आपको एक ही शॉट की इसमें जरूरत है, तो करीब काफी एडवांस है ये और इसमें अच्छा खासा millions and millions of dollars भी फूके जा रहे हैं, जरूरी भी है, क्या करें। फेज थ्री स्टडी इनकी भी चल रही है और अभी साठ हजार से ज्यादा वॉलंटियर्स फेज थ्री ट्रायल्स में हैं। तो फिलहाल ये है, और ये भी एडिनो वायरस का मॉडिफाइड एडिनो वायरस जो कि चिंपैंजीज में होता है, जो हमारी ऑक्सफोर्ड यूज कर रही है, वो ये भी यूज कर रहे हैं। जान लिया vaccine के बारे में, तो इतना समझ लीजिए कि दिसंबर में रिजल्ट आने वाले हैं और जनवरी फरवरी तक vaccine मार्केट में आ जानी चाहिए। अब आगे क्या होता है वो हम देखेंगे। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.